हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का arti education world में स्वागत है। आज हम हिंदी व्याकरण की नवी कक्षा की कार्यपत्रक 86 पढ़ेंगे, जिसका जो हमारा विषय है वो है समास। आज हम देखेंगे कि समास कैसे करना है। आपको पता ही है समास के भेद तो छह भेद होते हैं। सबसे पहला तत्पुरुष, दूसरा कर्मधारय, तीसरा द्विगु, चौथा द्वंद्व, और फिर आ जाता है हमारा अव्ययी भाव, और हमारा आखिरी जो होता है वो होता है हमारा बहुव्रीहि, जो कि स्पेशल केस होता है। ठीक है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं कि हम इनको पहचानेंगे कैसे। इस गद्यांश में से हमें पहचानना है। सबसे पहला प्रश्न ही ये दिया गया है कि नीचे दिए गए गद्यांश में कुछ शब्द समास युक्त हैं, मतलब जिनमें समास हैं, ऐसे भी कुछ शब्द हैं इस गद्यांश में। इन शब्दों को हमें ढूंढना है, इनको ढूंढकर लिखिए और उनका समास विग्रह कर उनमें कौन सा समास प्रयुक्त है वह भी लिखिए। ठीक है, हमें बताना है कि कौन सा समास है और समास विग्रह भी करना है फिर उसका। तो हम सबसे पहले ढूंढते हैं इस गद्यांश में कि कौन से कौन से शब्द हैं जिनमें आपका समास छिपा हुआ है। अब देखो, मैंने आपके लिए दस ऐसे शब्द निकाल कर, इसमें क्योंकि दस फिल इन द ब्लैंक्स थे तो हमें दस शब्द निकाल कर रखने थे, तो मैंने दस शब्द निकाले हैं आपके लिए। हम उन पर गौर फरमाते हैं कि वो कैसे, उनका समास विग्रह कैसा होगा और वे कौन से समास के भेद में आएंगे। ठीक है, देखो आपको नीचे इन्होंने फिल इन द ब्लैंक्स दे रखा है, ऐसे हमें करना है। ठीक है, तो अब हम आ जाते हैं आपके आंसर्स पर प्रश्न एक के। ठीक है, ये हमारे आ जाते हैं प्रश्न एक के उत्तर। इसमें आपको देख सकते हो आप क्या क्या है। इसमें हमारा है सबसे पहला लड़ाई झगड़ा, ये हमारा पहला है, पहला वर्ड है लड़ाई झगड़ा, जो मैंने आपको गद्यांश में से ढूंढ कर निकाला है। इसमें लड़ाई डैश झगड़ा, ठीक है, तो डैश जहाँ भी लगा होता है ना तो आप समझ जाना और लगाना है या या लगाना है। तो इसमें हमारा आ जाएगा लड़ाई और झगड़ा। और ये कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, जिसमें और लगे। ये डैश जो होती है ना, इसकी पहचान ही होती है। जब भी आपको डैश दिख गया मतलब द्वंद्व समास है। तो इसमें लड़ाई और झगड़े में द्वंद्व समास आएगा। फिर हम आ जाते हैं हानि लाभ में। ये भी देखो हमारा ऐसी ही है, तो हानि डैश लाभ है, तो इसमें लेकिन या आएगा, इसमें और क्यों नहीं आया पहले की तरह?
इसमें या इसलिए आया क्योंकि या तो हानि हो सकती है, मतलब कि या तो नुकसान हो सकता है या लाभ हो सकता है, मतलब या तो फायदा हो सकता है, दोनों में से एक चीज हो सकती है, तो हानि या लाभ आएगा। ये भी हमारा द्वंद्व समास है। तो द्वंद्व समास में आपका और भी आता है और या भी आता है। उसकी पहचान कैसे करोगे आप? ज्यादातर में डैश लगा होता है, ठीक है। तीसरा हमारा आ जाता है असंतोष। असंतोष मतलब संतोष के बिना, क्योंकि इसमें अ लगा है आगे, ये हमारा अव्ययीभाव समास हो गया, ठीक है। इनको आप ब्रैकेट में लिख देना जिससे ये अलग हो पाए और आपको पहचान हो पाए कि समास के भेद अलग से लिखे गए हैं। चौथा हमारा आ जाता है सुख दुख। इसमें एक्चुअली डैश है, ये मैं, इसमें मिस्टेक हो गई है, इसमें लिखा नहीं गया है। सुख दुख, अब या तो सुख होगा या दुख होगा, अगर दो वर्ड अपोजिट होते हैं तो उनमें से एक, एक ही चीज़ हो सकती है, सुख होगा या दुख होगा, तो इसमें या आएगा और या किस में आता है, द्वंद्व समास में आता है, तो इसका भेद क्या हो गया, द्वंद्व समास हो गया। अब देखो हमने चार कर लिए, कितने बचे हैं, छह और बचे हैं अभी तो। पांचवा हमने लाई हूँ भारतवासियों। भारतवासियों में क्या होगा, भारतवासियों में होगा भारत के वासियों या भारत में रहने वाले, ठीक है। तो हमने भारत के वासियों लिखा है तो ये तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि के आया है यहाँ पर। छठा हमारा आ जाता है निरापद, मतलब पद के बिना, अव्ययीभाव समास, बिना, ये सभी तो अव्ययीभाव समास में आते हैं, ठीक है। फिर हम आगे आ जाते हैं सातवें पर, ये हमारा हो जाएगा ऋषियों मुनियों। तो ये आपको हमने आपको दिख रहा है डैश लगा हुआ है, मतलब ये वैसे यूजुअली और ही लगता है, लेकिन अगर अपोजिट दिख जाते हैं तो या लग जाता है। जैसे सुबह रात, तो सुबह या रात ऐसी, लेकिन इसमें क्या है, इसमें अलग है, ऋषियों और मुनियों आएगा इसमें, ये आपका द्वंद्व समास है। दूरदर्श, दूरदशा, दूर की दशा, तो इसमें तत्पुरुष समास आ जाएगा। दूरदशा, दूरदशा होगा ये, दूरदर्शा नहीं होगा, दूरदशा होगा ये, ठीक है। फिर हमारा आ, हमारा आ जाता है सद्गुणों, मतलब गुणों से भरपूर या सात, इसको कट कर दीजिए, आपका ग्यारह आ गया, आपको बस दस लिखना है, ठीक है। तो सद्गुणों में गुणों से भरपूर, तो से आ रहा है, गुणों से भरपूर या सात, एक कर्मधारय समास नहीं होगा लेकिन।
क्योंकि से तो आपका तत्पुरुष समास में आता है, तो यहाँ पे गलती आपकी पकड़ी गई। मतलब मैं ये देख रही थी कि आप सही पहचान पाते हो या नहीं। तो सद्गुणों में क्या आएगा? जो गुणों से भरपूर हो, जो गुणों से भरपूर, या बोल सकते हैं ये ये भी बोल सकते हैं कि जो जिसमें गुण हो, ये भी बोल सकते हैं। ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है, लेकिन जिसमें गुण हो, जिसमें गुण हो, ठीक है, ये आपका कर्मधारय समास आ जाएगा। तो मैं तो बोलती हूँ आप इस ये लिखो जिसमें गुण हो। अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन तो हो गया, दूसरा क्वेश्चन तो हम करना ही भूल गए। अब हम दूसरा क्वेश्चन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपका कौन सा है? दूसरा क्वेश्चन हमारा आ जाता है ये, उन समास के नाम लिखिए जिनका उदाहरण उपर्युक्त दिए गए गद्यांश में नहीं मिले। कौन से कौन से नहीं मिले हमें? हमें एक तो हमारा आखिरी वाला नहीं मिला, स्पेशल वाला, कौन सा? बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास। और हमारा कौन सा नहीं मिला? द्विगु समास, द्विगु समास, ठीक है। अच्छा, तो यहीं पर आपकी जो कार्यपत्रक है वो समाप्त होती है। आशा करती हूँ कि आपको समझ आई होगी, और लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए जिससे उनकी भी हेल्प हो पाए, ठीक है। धन्यवाद।